पिछले साल जुलाई 2023 में बीजेपी को सत्ता से बाहर करने के लिए एक गठबंधन बना था india. करीब 28 पार्टियां एक साथ एक स्टेज पर खड़ी थी, जिसका मेन मोटिव यह था कि हर एक सीट पर बीजेपी कैंडिडेट के सामने india alliance का सिर्फ एक कैंडिडेट होगा, जहां एनडीए और india की सीधी टक्कर होगी और इस तरह बीजेपी को सत्ता से बाहर कर दिया जाएगा। अलायंस में बड़ी बड़ी स्टेट पार्टियां शामिल होती हैं। अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश, नीतीश एंड तेजस्वी यादव बिहार, ममता बनर्जी बंगाल, उद्धव ठाकरे, अरविंद केजरीवाल और भी कई बड़े नाम। अलायंस के इस इमेज को देखकर कुछ लोगों को बड़ी तसल्ली हुई कि इस बार india और बीजेपी में सीधी टक्कर होगी और india गठबंधन बीजेपी को हरा देगा। पिछले 10 सालों से जो लोग सिर्फ प्रताड़ित हुए हैं उन्हें उम्मीद दिखने लगती है। खास करके मुस्लिम कम्युनिटी india alliance में अपना फ्यूचर देखती है। उसे लगता है कि बस एक यही है जो हमें बीजेपी से मुक्त कराएगा। हालांकि अलायंस में मुस्लिम रिप्रेजेंटेटिव को वो स्पेस नहीं मिलता जो उन्हें मिलना चाहिए। उनकी ये सोच यकीन में बदलती उससे पहले शुरू होता है खेल। 22 जनवरी को राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा होती है। उससे पहले राम मंदिर ट्रस्ट की तरफ से देश के बड़े नेताओं को प्राण प्रतिष्ठा का इनविटेशन दिया जाता है, जिसमें कुछ उसे एक्सेप्ट करते हैं तो कुछ उस दिन मंदिर जाने से मना कर देते हैं, जिसमें एक कांग्रेस पार्टी भी होती है। उनका तर्क होता है कि यह बीजेपी का एक इवेंट है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। बस ये एक फैसला मानो इंडियन पॉलिटिक्स में भूचाल ला देता है। नेता अपनी ही पार्टी के खिलाफ बगावती बयानबाजी शुरू कर देते हैं। एक के बाद एक नेता पार्टी छोड़कर जाने लगते हैं। साथ ही india alliance के पतन की भी शुरुआत होती है। india alliance के पहले लीडर नीतीश कुमार, जिन्होंने पूरे देश में घूम घूम कर बड़े नेताओं से मिलकर उन्हें एक स्टेज पर खड़ा किया, उन्हें बीजेपी के खिलाफ लड़ने के लिए एक रास्ता दिया। सबसे पहले वही नीतीश कुमार india alliance को छोड़ बीजेपी के साथ एनडीए अलायंस में चले जाते हैं। ममता बनर्जी बंगाल में बगैर किसी अलायंस के अकेले इलेक्शन में उतरने की बात कह देते हैं। अरविंद केजरीवाल पंजाब में किसी तरह का कोई अलायंस करने को तैयार नहीं होते। साथ ही दिल्ली में कांग्रेस को सिर्फ एक सीट देने की बात कह देते हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के ex prime minister Chaudhary Charan Singh को भारत रत्न अवार्ड दिया जाता है, जिसके बाद यूपी अलायंस की एक मजबूत पार्टी आरएलडी के जयंत चौधरी, जिन्होंने कभी कहा था कि हम चवन्नी नहीं जो पलट जाएं, वो भी india छोड़ बीजेपी के एनडीए में चले जाते हैं। फिर महाराष्ट्र कांग्रेस के ex chief minister Ashok Chavan भी कांग्रेस छोड़ बीजेपी ज्वाइन कर लेते हैं। खबर यह भी है कि मध्य प्रदेश से कमलनाथ भी बीजेपी में जा सकते हैं। बीजेपी की पुरानी साथी शिवसेना उद्धव ठाकरे भी बीजेपी के एनडीए अलायंस का हिस्सा बन सकते हैं। वो सभी लोग जो कभी सेक्युलर पॉलिटिक्स की हिमायत करते थे, कम्युनल पॉलिटिक्स के सबसे बड़े विरोधी होने का दावा करते थे, वो सब अपने अपने फायदे को देखते हुए अपना पाला बदल लेते हैं। इस तरह एक के बाद एक अलायंस मेंबर india गठबंधन से अलग होते गए और देखते ही देखते 6 महीने पहले बना india गठबंधन अपनी पहचान, अपनी ताकत, अपना भरोसा खो देता है। और इन सब के लिए कांग्रेस एक बड़ी वजह है, जहां उन्हें अलायंस पर बात करनी चाहिए थी, seat sharing पर बात करनी चाहिए थी, वहां वो ये कमेंट कर रहे थे कि कौन अखिलेश वखिलेश। वहां वो टूटती कांग्रेस को मजबूत करने के बजाय भारत जोड़ो यात्रा पर निकले होते हैं। दूसरी वजह स्टेट पार्टी, उनका यह साफ कहना है कि अलायंस होगा तो उनके हिसाब से होगा, क्योंकि सबको अपनी अपनी पड़ी है, क्योंकि वो लोकसभा इलेक्शन में अगर हार भी जाते हैं तो उनके पास एक दूसरा ऑप्शन उनका स्टेट तो होता ही है। और इन सब के पॉलिटिकल बेनिफिट के चक्कर में बीच की वो जनता जो india alliance की तरफ उम्मीद से देख रही थी, उन सब की उम्मीद खत्म हो जाती है, खास करके मुस्लिम कम्युनिटी की। अब मुस्लिम कम्युनिटी की क्या लाचारी है, वो बेबस क्यों है, इसके बारे में हम क्विक इन्फो सीरीज की अगली वीडियो में बात करेंगे। बाकी लाइक एंड शेयर तो आप कर ही देना।